आज हम अपना एक नया चिप्टर स्टार्ट करेंगे जो कि हैं चिप्टर 5 वराइटी ओफ लाइफ वराइटी ओफ लाइफ के अंदर हम यह पढ़ेंगे के लिविंग औरगिनिजम्स की क्या क्या वराइटी होती हैं और फिर हम उनको किस तरह से इजिली स्टडी कर सकते हैं इसका इंट्रोडक्शन देख चुके हैं बायो डायवर्सिटी बायो डायवर्सिटी हम किसे कहते हैं बायो डायवर्सिटी हम यह कहते हैं कि लिविंग औरगिनिजम्स के इस तरह से पूरे प्लैनेट के उपर पूरे अर्थ के उपर फैली हुई है कहां कहां पे कौन-कौन से living organisms पाई जाती हैं इन तमाम चीज़ों को हम biodiversity के अंदर पढ़ते हैं अगर हम अर्थ की बात करते हैं तो हमें पता है कि अर्थ के उपर अभी थक जितनी भी चीज़ें हो चुकी हैं जितनी भी living organism डिस्कवर हुए हैं उसके अंदर तक्रीबन 1.5 million animals ऐसे हैं जिनको हम discover कर चुके हैं 1.5 million animals और इसे तहाँ अगर हम plants की बात करते हैं तो हमारे पास 0.5 million plants ऐसे हैं जिनको हम जानते हैं जो के known हैं आज कल की world में 1.5 million means कितने ये तक्रीबन हमारे पास 15,000,000 और अगर हम plants की बात करते हैं तो ये हमारे पास 5,000,000 जो है वो plants की किसमे हैं जिनको हम जानते हैं अब अगर हम इतने बड़े large group of large animals को देखें तो इनको पढ़ना हमारे लिए वाकितन एक बहुत ही मुश्किल काम है अगर हम एक एक करके हर किसम को हर type को पढ़ने लगे एनिमल्स की type में for example insects हैं हमारे पास micro organisms हैं इसी तरह बड़े बड़े organisms में महारे पास whales हैं हमारे पास giraffe है elephant है तो एक पूरी diverse category को study किस तरह से करना है इसके लिए हम एक scientific method follow करते हैं और उस scientific method को हम कहते हैं वो है हमारे पास classification हम तमाम living organisms को classify कर देते हैं into groups and subgroups ताके हम उनको easily पढ़ सके और फिर हम उनको easily relate कर सके हम उनका अपस में relationship बना सके ताके हम मजीद जान सके और उन जैसे मजीद organisms को अपने फाइदे के लिए इस्तमाल कर सके अब सवाल हमारे पास यहां यह उटता है कि यह जो हमने नाम लिया है classification यह जो हमने classification का जिकर किया है तो classification की कैसे जाती है अब different तरहा से group बनाए जा सकते हैं जिससे for example अगर आप flowering plant की बात करें ऐसे पोदे जिनके उपर फूल लगते हैं तो flowering plants की तो हम different तरहा से classification कर सकते हैं हम उसको colors की basis पे अलग कर दें जितने भी फूल हमारे पास red हैं और हमारे पास pink हैं white हैं different तरह के orange flowers हैं हम तमाम flowers को उनके colors की basis पे different categories बना दे similarly अगर हम height को देखते हैं कुछ हमारे पास छोटे पोदे आते हैं कुछ हमारे पास दर्मियाने आते हैं कुछ बड़े आते हैं तो हम height को एक characteristic रखके हम different classes बना सकते हैं लेकिन अगर हम इस किसम की classification करने लगेंगे तो हमारे लिए later on बाद में जाके problems बन सकती हैं हमारे लिए इसको पढ़ना मुश्किल हो जाएगा तो फिर अब क्या ऐसी चीज़ होगी जिसको हम basis बनाएं और उसके मताबिक different चीज़ों को classify करें उनके different groups बनाएं इस problem को बाद जिसने इस तरह से solve किया है कि उन्हों थे grouping कर दी है तमाम organisms की जो के similar है एक जैसे हैं उनकी homologis homologis का मतलब है कि वो एक जैसे हैं वो structurally भी हो सकते हैं वो functionally भी हो सकते हैं उसके इलावा उन्होंने उनके comparative biology, biochemistry को study किया है उनके अंदर पाई जाने वाले तमाम chemicals को bio chemicals को उसके बाद cytology को हम study करते हैं हम cytology और हम genetics को study करते हैं और इन तमाम चीज़ों को base बनाके हम similarities देखते हैं different organisms की for example एक organism हमारे पास आ जाता है हम rose की example लेते हैं rose जो हमारे पास गुलाब का पूल है हम देखेंगे के गुलाब के फूल जैसी और ऐसी कौन से जीज़े हैं जो homologi में के साथ मिलती जुलती हो ट्रक्चरली उसके साथ सेम हो या फिर हम देखेंगे के bio chemical इस जीज़े और कौन से organisms है या वो तमाम कौन से ऐसे organisms है वो यसे तमाम कौन से पूदे हैं जो के rose गुरुप के अंदर गुलाब के फूल के अंदर आ सकते हैं हम cytology देखेंगे हम उसके cell को देखेंगे उसके बार हम genetics को देखेंगे genetically हम genes देखते हैं number of chromosomes को देखते हैं हम genetic makeup देखते हैं कि एक chromosome के उपर genes किस तरह से present है उनका क्या sequence है इन तमाम चीज़ों को लेकर हम एक group पर पहुंच जाते हैं एक closely related group के उपर जिसे हम नाम देते हैं एक species का यानि species in other words क्या होगी species एक smallest unit of classification है यानि ऐसे तमाम individuals जो के एक दूसरे से इंतहाई ज्यादा मिलते जुलते होंगे वो सबके सब इकठे present होंगे अगर हम इसकी formal definition की बात करें species की तो हम बच्पन से बढ़ते आ रहे हैं कि species एक ऐसा group है जो के nature के अंदर freely interbreed कर सके और उनसे हमारे पास fertile offsprings बन सके इनको हम detail में देखते हैं इन दोनों चीज़ों का मतलब क्या है interbreed का क्या मतलब है interbreed का मतलब यह है कि उनके जो genes है वो आपस में combine कर सके यानि कि एक नया individual बन सके for example आपके पास एक species है species A और एक और species आपके पास species B यह हम organism की बात कर लेते हैं आपके पास एक organism है A और दूसरा आपके पास एक और organism है organism B अब यह organism A और B आपस में combine करें या पिर इनके जो genes है वो आपस में combine करके एक नया individual C बनाते हैं तो इस चीज को हम कहते हैं कि यह inter breed कर रहे हैं यह आपस में inकी mating हो रही है इनके जो genes है यानि for example अगर यह male है तो इसका sperm होंगे और यह अगर female है तो इसके eggs होंगे यह आपस में combine करेंगे fertilize करेंगे और एक नया individual बना सकते हैं तो यह nature के अंदर जो organisms freely inter breed कर सके और फिर हम अब second part पर आते हैं fertile offspring fertile offspring का यह मतलब है कि organism A, organism B के साथ combine किया इन दोनों की fertilization हुई इन दोनों के जो एक नया individual बनेगा जो कि हमने stage पर लिखा कि C एक नया individual बना है वो individual इसके अंदर ऐसी tendency होने चाहिए कि वो मजीद reproduce कर सके या फिर reproduce कर सके यानि कि वो fertile हो अगर यह जो organism C है अगर यह fertile है, fertile का मतलब है कि मजीद reproduce कर सके इससे इसकी next generation बन सके तो ऐसे तमाम individuals को हम कहते हैं कि वो सब के सब एक species के अंदर आते हैं फर एक्जांपल हम एक एक्जांपल ले लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए कि species का मतलब क्या है, हम ऐसे कौन से organisms हैं जिनको एक ही species के अंदर डाल सकते हैं फर एक्जांपल आपके पास horse है, गोड़ा जो हम normally अपनी daily routine में तकरीबन हरोज ही देखने में आते हैं उसके बाद अगर हम देखते हैं horse और हम देखते हैं donkey horse और donkey जो हैं वो देखने में मिलते जुलते लगते हैं दोनों की चार्ट आंगे हैं, दोनों की शकलें भी मिलते जुलते लगते हैं अगर horse और donkey दोनों आपस में fertilize करें इनके जो गिलिट यानि फर एक्जांपल आप horse ले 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 और वो दोनों आपस में उनकी मेटिंग करा दें तो एक निया जो organism बनेगा उसे हम कहते हैं वो एक mule बनता है जिसे हम उर्दू में खचर भी कहते हैं और यह जो mule है यह हम अपने different कामों के लिए इस्तमाल करते हैं आपने अकसर देखा होगा कि जो वजन उठाने के लिए आप जिस जानदर को इस्तमाल करें होते हैं वो ना तो घोड़ा होता है और ना ही वो गद्धे की category में आता है बलकि वो एक खचर होता है और इसको इस ताइल नहीं है इसके अंदर fertility नहीं है fertility नहीं है fertility नहीं होने का मतलब यह है कि मियूल मजीद किसी के साथ fertilize नहीं कर सकता मियूल मजीद अपनी next generation नहीं बना सकता तो इसका क्या मतलब वह और डिसकेशन का मतलब यह हुआ कि horse और donkey अलग अलग species से बिलॉंग करते हैं horse जो है वो कोई और species है let's suppose that species A and donkey, donkey जो है वो किसी और species से बिलॉंग करते हैं हम इसको कह देते हैं कि यह species B से बिलॉंग कर रहा है तो यह तो हमने देख लिया कि species का क्या मतलब है species हमने कहा ऐसे तमाम individuals या ऐसे species is a group इसके अगर हम formal definition की बात करें हम कहते है species is a group of natural population which can freely interbreed and produce fertile offsprings तो यह हमने आपको समझा दिया कि इस बात का मतलब क्या है अब अगर जहां हम species के बात करते हैं different तरहा की जो species है जैसे कि हमारे पास यहाँ पर हमने example देखी species A और पर हमने example देखी यहाँ पर species B की तो दो different species के दरमयान कभी भी genes change नहीं होती इस बात को आप note कर लीजिए कि कभी भी दो different species के दरमयान में gene exchange नहीं होता इसके बाद हम मजीद आ जाते हैं अगर हम classification की बात करें हैं कि हम किस तरह से living organisms को study करते हैं तो जितने भी अभी तक हमारे पास non living organism हैं हम ऐसे करते हैं कि हम उनकी categories बनाते जाते हैं सबसे पहली जो category आती हमारे पास हम कहते हैं हमारे पास जितने भी living organism हैं अगर हम पुराना classification का method देखें तो हम उनको kingdoms में classify कर देते हैं kingdom एक बहुत बड़ा group है आपके पास जिसके अंदर हम living organism classify इस तरह से करते हैं जैसे तमाम living organism जिनने हम जानते हैं वो या तो वो plants होंगे या फिर वो animals होंगे तो इस था से हमने दो kingdoms बना दिये kingdom planty और kingdom animalia फिर इन मजीद जो kingdoms हैं हम इनको divide और redivide करते हैं ताके हमारे पास और और छोटी classes आजाएं चोटे groups आजाएं उस group को हम कहते हैं वो हैं philems या पिर हम इसे division भी कहते हैं division को भी मजीद divide और redivide करते हैं ताके हम उससे भी मजीद छोटे level पे आजाएं जिसे हम कहते हैं कि वो हमारे पास classes classes से मज़ीद हमारे पास orders आते हैं orders को मज़ीद हम divide करते हैं तो हम families पे आ जाते हैं और families से फिर हम आते हैं genus और फिर उसके बाद species पे और species हमने कहा था it is the basic unit of classification सबसे छोटा unit है और इसी से मज़ीद हम तमाम living organism को बता सकते हैं एक living organism दूसरे से किस सहां से मुक्तलिफ हैं तो हमने क्या क्या चीज़ें देख ली हमने देखा सबसे पहले हमारे पास आता है kingdom उसके बाद phylum उसके बाद class उसके बाद order फिर family फिर genus और species इसको हम अगर किसी example के साथ देखें तो आपको ज्यादा अच्छा से समझ आएगा let's suppose हम corn की example देखते है corn जो मकई है जिसे हम अक्सर गर्मियों में खाते भी है भुटा भी खा जाते है इसे कुछ इलाकों में तो corn जो है वो basically अगर हम उसका kingdom देखें हम इसको जरा रब कर लेते हैं corn को अगर हम kingdom की बात करें तो corn हमारे पास प्लांटी के अंदर आता है obviously ये एक plant है corn को हम कहते हैं कि वो plant kingdom प्लांटी के अंदर आता है फिर plant तो एक बहुत बड़ा kingdom है बहुत बड़ा group है उसके अंदर से वो कौन सा phylum या वो कौन सा division है जिसके अंदर ये जो corn है ये लाए करता है corn को हम पढ़े है यह हमें लिख देती हूँ तकि आपको याद रहे corn मकई जिसे हम कहते है मकई की classification हम देख रहे हैं यहाँ पे प्लांटी जो है वो बहुत बड़ा group है उस group को मजीद divide करते हैं हम कहते हैं हमारे पास phylum मिनता है anthophyta का anthophyta या फिर अगर हम इसको study करें हम इसको trachyophyte भी कहते हैं trachyophytes आप अप अलड़ी अपने 10th grade में पढ़के आ चुके हैं कि trachyophyta जो group है उसके अंदर क्या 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 चीज़ें क्या क्या और्गनिजम जाते हैं किस तरह के प्लांट जाते हैं anthophyta के बाद हमारे पास मजीद हम anthophyta भी एक बहुत बड़ा group है हम उसको मजीद अगर छोटे-छोटे classes में डिवाइट करें तो जो कौन की चो class है वो होती हमारे पास angiospermy angiospermy और उसके बाद angiospermy जो है वो बेसकिल आपको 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 इस monocorps आते हैं monocorps इनको मजीद हम आपको detail में बताएंगे कि monocorps किस तरह के प्लांट थे उसके बाद अगर हम order की बात करते हैं कौन की जो order है पॉल्स उसके बाद हमारे पास family अगर हम बात करें family है हमारे आपके पास poesy और उसके बाद genus जो है जी और जो स्पीशी है वो मेस तो यह हमने देख लिया कि हम किस तरह से कौन जो है आपके पास जो छली या भुटा है normally मकाई जिसे हम कहते हैं उसकी classification किस तरह से करेंगे अब अगर हमने कौन को स्टेडी करना है तो हमें पता है कि कौन जो है वो ब्लांट है यह तरह वो एंथोफाइटा ग्रूप के अंदर है अंजियोस्परमी है और उसका जो और है वो पोल्स है फैमिली उसकी पोईसी है जेनिस उसका जी है और स्पीशी मेज है और इससे हम उसका बाइलाजिकल नाम भी दे देते हैं यह जो biological naming configuration होती है, हमारे पास naming होती है biology में, biological name हम किस तरह से देते हैं, पहले हम genus और फिर उसके बाद species के name लिखते हैं, यानि कि अगर हम कौन की बात कर रहे हैं, तो इसका biological name क्या हो जाएगा, कौन का name हो जाएगा, z mace, sorry, mace का m छोटा लिखेंगे हम, हमारे पास g, m जो है वो छोटा लिखा जाएगा, naming इस तरह से आपने देनी है, z mace जो हमारे पास कौन का biological या scientific name आ जाएगा, अब यह naming हम इस तरह से क्यूं देते हैं, हम कोई और नाम भी तो दे सकते थे, जो हमने नहीं दिया, इस चीज़ को हम अपने next lecture में देखेंगे, जो के हम पढ़ेंगे, नॉमन क्लेचर के अंदर, कि नॉमन क्लेचर क्या होता है, और यहां जैसे मैंने अभी capital M लिखा था, लेकिन अब मैंने इसे small लिख दिया है, और यह जो हमने एक अजीब सा नाम, और मुश्किल सा नाम ले ले लिया है, जी मेज, यह क्या है, यह हम क्यों इस्तमाल करते हैं, हमने क्यों कहा कि यह biological name है, इस चीज़ को हम अपने next lecture के अंदर detail में आपको बताएंगे, और फिर आपको समझा जाएगा, कैसा क्यों करते हैं, आज के lecture को थोड़ा सा summarize कर लेते हैं, आज हमने क्या क्या चीज़ें पढ क्रीबन 15 लाक अनिमल्स की टाइपस को हम जानते हैं, इसी तरह हम तरह हम तक्रीबन 5 लाक पोडे हैं ऐसे पोडों की किसमे हैं, जिनको हम जानते हैं, अगर हम सिंपल तरीके से करेंगे तो क्या होगा अगर हम कोई method यूज़ करेंगे जिस तरह से biology के अंदर method को यूज़ किये जाते हैं तो किस तरह से हम divide करते हैं living organisms को उसके बाद हमने simplest group देखा जिस सबसे छोटा और सबसे basic group हमारे पास बनता है वो होता है वाई पर specie, specie को हम define किया कि specie किस तरह से define होती है क्या वो तमाम organism जो कि freely interpret कर सेंगे, जो कि fertile offspring बना सकें वो एक specie के अंदर आते हैं हमने आपको example किसु समझाया कि specie कैसे कहते हैं, कौन से organism एक specie के अंदर आएंगे फिर उसके बाद हमने आपको एक taxonomical structure, taxonomy, taxonomy के ओते हैं यह आपको बताए हमने, taxonomy जो है वो कहते हैं जी हम categories को, अगर हम categories बनाते जा रहे हैं, different चीज़ों की से, अभी हमने बात की थी कि हमारे पास kingdom है, फिर phylum है, taxonomy जो है, हमने कहा यह क्या है, यह आपके पास categories है taxonomy का जो word है, वो आपके पास taxa से निकला है, यह जो word है, taxa से निकला है, और taxa आप कह सकते हैं category तो यह जो हमने categories बनाई है, different आपके पास, सबस्पहले kingdom था, फिर phylum, फिर class, फिर order, family, genus, species, तो यह आपके पास different categories आगे हैं, different groups आगे हैं, इस चीज़ को हम कहते हैं, यह taxonomy हैं, और जब हम एक biology के अंदर different organism को classify कर रहे हैं, तो यह कमारे पास hierarchy बनती जा रही है, hierarchy का मतलब ह कि सबसे उपर के level के उपर आपके पास plan, एक सबसे बड़ा organism है, बड़ा group है, उसके बाद आप जूँ जूँ नीचे आते जाते हैं, आपके पास एक जो हुजम है, overall volume है, वो कम होते जानी, अगर आप इसकी diagram को बनाएं, तो आपके पास कुछ ऐसा structure बनेगा, जिसमें जहा यहां पर सबसे जादा organism होंगे, जिसे हमने कहा कि यह आपके पास kingdom है, और फिर उसके बाद आपके पास phylum आएगा, और फिर इसी तासे divide, divide करकर, कि सबसे नीचला जो आपके सबसे आखर में आपके पास बनेगा, वो होगा आपके पास species का column, और species में सबसे कम organism आएंगे, यानि कि जूँ जूँ आप उपर जाते जाते हैं, आप मजीद generalize करते जा रहे हैं, और जूँ जूँ आप नीचे आते जाते हैं, यहां पे आपके पास generalize जादा हो रहा है, और जूँ जूँ आप नीचे आते जा रहे हैं, आप more specific होते जा रहे हैं, specific का मतलब है कि आप ए जो जो नीचे जा रहे हैं आप मजीद डीटेल में पढ़ सकते हैं सबसे आखर में क्यूंकि आपके पास पूरे के पूरी पूरी स्पीशी आजाएगी तो आप इस पीशी को ही स्टडी कर रहे होंगे और जो आप उपर जाते जाएंगे आप उसकी फैमिली को उसकी क्लास को पूर्डर को आप उसके फाइलम को स्टडी कर रहे होंगे वो मजीद जेनरलाइज होता जाएगा तो यह ओरर एक कॉंसप्त था टैक्सानमी का जो के देना जरूरी था इस टॉपिक के साथ नेक्स्ट टॉपिक के अंदर हम नॉमन क्लेचर को स्टडी करेंगे बालॉजिकल जो नेमिंग कंफिगरेशन नेमिंग है अब किस तरह से नेमिंग देते हैं नेम देते हैं बाइनोमिल नॉमन क्लेचर जिसे हम कहते हैं तो यह आपका नेक्स्ट टॉपिक होगा उसके अंदर हम क्या पढ़ेंगे यह आप देखेंगे नेक्स्ट लिक्चर में आज के लिए एपना ही